त्यारवच्छो नमस्कार, इस लेक्चर में आफ सभी का बहुत से पहले हम लोगों ने मीन चार्ट कैसे प्रिपर करते हैं लिमिट कैसे फाइंड आउट करते हैं कर लिया था अब हम प्रावलम कर रहे हैं पी और एनपी चार्ट से लिट करने का प्राइस करेंगे इस लेक्चर में हम जनली एनपी चार्ट कैसे बनाएंगे इस क्या होगी करने वाले आए देखते हैं वीडियो की पीडियाफ आपको डिस्क्रिप्शन आप महां सब्सक्र लिजेगा आपका एक प्रापर बन जाएगा देखे का रहा है कि प्रावलम है मारे पास इन ही मैनुफक्चरिंग इस नमबर आप डिफेक्ट आइटम स्पाउन इस इस एक्शन आप 10 साम्पल अब साइज रेड़ इच अंपी जाट इन गीडियोर कमेंट्स का मतलब है कि अगर कुछ पाइंट्स आउटसाइड है सभी पॉइंट्स अंडर कंट्रोल लिमिट्स है तो वी कन से देट कि आप के आपके पास अब यह नमबर आप डिफेक्टिव बेस्ट ही होता है इसके हमको फॉस्पल को फॉस्पल कितना तो सेंपल को हम के से लिखते हैं सबसे पहले आपको Coffee आपको क्या निकाल नैकलना होगा क्या हमारे पास क्या होता बार हिलिखना है इसची लिख देते हों यहां क्या है अपकापका क्या होता है यह यह होता है और आप दिफेक्ट अब यहां पे इसको आड कर लिजिये 6 plus 9 plus 12 5 plus 12 plus 8 plus 8 plus 16 plus 13 plus 7 divided by एक यह इस इंपोर्टन 10 इंट इस पी बार इस बाट 6 plus 9 आड करते हैं और भर करते जाएंगे 10 12 5 12 16 16 13 20 96 96 96 आपान 1 और अब 3 पॉइंट्स के बार थसमलो 0.0 किस की वैलू आ गई बार की ठीक है 0.0 बार की वैलू जागे यह एंट्पी चार्ट बनाना है वहां पे हमको एंपी बार की रिक्वार्ट्स होती जरूरत है बार की जरूरत होती है, basic formula है, 10 आपके पास है, 100, इस लोग 10 से multiply कर देते हैं, 10 is not 10, 10 है आपका total number of sample है, और n क्या है, sample size को represent करता है, तो sample size कितना है, यह ध्यान रखेगा, that is important, 10 हो गया, और यहाँ पे into 0.96, तो इसको multiple कर लेंगे, that is the 9.6, NP बार आगया, 9.6, अब control limit, limit, limit for, limit for, and yard, सबसे पहले हम क्या find करेंगे, CL, CL को क्या कहा जाता है, central line, ठीक है, क्या find करेंगे, बाटा, central, central line, क्या जाता है, CL, CL की value होती है, NP बार के बराबर, so that is a 9.6, अब आते है, upper control limit, C, चा कहते हैं, इसको upper control limit, ठीक है, फार्मुला ध्यान से, NP बार, प्लस 3, under roots, NP बार, और 1-P, that is important, यह फार्मुला है, UCL का, NP बार कितना हमारे पास है, 9.6, प्लस 3, under roots में देखिए, 9.6, डैकेट में, 1-0.09, ठीक है, that is important, CLC में calculate करना है, CLC को बहुत ध्यान से करना है, सबसे पहले हम लेख लेंगे, 9.6, 10, अब इस वाले पार्ट को फिर आगे focus out करेंगे, ठीक है, पहले हमको simply क्या करना है, साइड वाला जो है, उसके बास solve करेंगे, पहले क्या करना है, simple यहाँ पे, 9.6 हो गया, फिर bracket लगा लीजिए, 1, फिर, minus, 0.96, bracket क्लों, ठीक है, और फिर आगा, 8.6784, 8.6784, पर उसका square root यहाँ पे देखिए, आइस निकाल लेंगे, आगा, 2.9459, ठीक है, आप चाहो त्याहाँ लेकलो, 3 into 0.94, 0.94, 59, 5, ठीक, अब इसका मुल्टिपल, यहाँ पे हो जाएगा, 9.6 बिटा, प्लस, इसका मुल्टिपल, तो 3,97, 27, 27, carry 2, 15, 35, 15, 17, 3,40, 12, 3,40, 12, 3,40, 12, 1 कर देंगे, तो 3,40, 12, 13, 3,90, 27, 8, 28, 3,26, or 2, that is important, 8.8377, add कर दीजे, simple यहाँ पे देखिए, तीन दसमलों के बाद, तो 7, 7 अपने जगा, 6 और 8 कितना हो जाएगा, 14, ठीक है, 1 carry, 9, 9 और 8 कितना हो, 17 और 1, 18, that is here, 4 points के बाद, 18.43, क्या निकला, यू, LCL आपका निकल जाएगा, simple, के बालू से, 14.83, अब LCL की बात करते है, LCL क्या होता है, तो यहाँ पे NP बार हो जाएगा, माइनस होता है, 3, the roots, NP बार, और 1 माइनस प, वह इस तेम पैटरंस, NP 9.6, माइनस 3, स्क्वार रूट में, 9.6, और 1 माइनस, 2.09, देखे, उसको काल्कुलेट किया है, तो क्यों सा है, यह वाला पार्ट, यह वाला जो पार्ट है, इतना है, 8.377, यहाँ पे आजाएगा, simply, 9.6, माइनस, 8.8377, अब इसको काल्कुलेट कर ली, बहुत इंपॉर्टेंट है, जाल उसको माइनस कर लेना, तो क्यल्सी में कर लेता हूं, कोई, वालम्स नहीं, 9.6, माइनस, 8.837, 0.7623, 0.7623, यह आपका काल निकल गया, L, C, L, C, L, XL, U, C, L निकल गया, और C, L निकल गया, अब इसको प्लोटिंग करना है, जैसे पिछला हम लोग प्लोटिंग कर रहे थे, विसी तरह से इसको भी हम प्लोट करने का प्रास करेंगे, minimum और maximum देख लेना है पहले, कि what is the minimum or maximum value आपको देखनी है, देखे, minimum आपका 0.76 है, दिक्कत नहीं है, 0.76 से ध्यान रखेगा, इसके बाद हमारे पास क्या है, maximum जो आ रहा है 18.43 है, तब 19 points तक हमको जाना है, और दूसरा है 9.6 जो आपके पास है, CL, ठीक है, यह बहुत बारिक से समझना है, तो 18 points तक आपको उसे लेकर के जाना है, इस point को ध्यान रखना है, यहां से वर्टिकल्स इस तरह से आएगा, यहां रखना है आपको, बड़ा हमको लेना है तो थोड़ा से रेंज डिसाइट कर ले रहे हैं, और इधर वर्टिकल्स जाएंगे, यह यह आपका क्या लिखना है, sample numbers इसमें कोई बदलाव नहीं होगा, horizontals में, अब यहां पर यह change हो जाएगा, यह points आपको होगा, number up defective, जर हम लिखेंगे, for up, अब plottings देखे minimum है, तो 18 points मेरे लिए यहां पर थोड़ा different होगा, क्योंकि हम box करेंगे, तो 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, और फिर 13, 14, 18 तक थोड़ा सा बड़ा हो रहा है, that's important है, 3, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, बड़ा हो रहा है, तो हम क्या करेंगे, मैं 1 points को 2 लेने जा रहा हूँ, पल से यहां पर बूलूंगा, इसको क्लिए 4, इसको क्या लिखने वाला हो, अच्छ है, यहां पर 8, 10, 12, 14, 16, 18, ठीक है, point को plot करना है, इस गैपिंग करके, पहला CL आपको draw करना है, CL कितना है, 9.6, पहले तो 9 देखना है, 8 और इसके बीच में यहां होगा, इसके ऊपर थोड़ा सा आप जब, आप 18 तक ले लिजेगा point, तो आपकी गैपिंग बहुत सही होगी, 8 और बीच का 9 हो गया, इसके ऊपर यहां पर इसका हमारा draw हो जाएगा, ठीक है, बहुत ध्यान से, आपका CL यहां पर रहा हो गया, अगला देखिए, अगला आपके पास क्या है, 7.7623 है LCL, तो बहुत इसी जो लाइन है, इसके बहुत हलका सा उपर चलेगा, जो बेस लाइन है, उपर हम इसको start करेंगे, क्या करेंगे जो बेस लाइन है, क्या के ऊपर हो जाएगा यह LCL, और UCL देखिए कितना, 18.4 थी, 18.4 माल लिए, 18.4 है, इसी के ऊपर थोड़ा सा, आजल जाए, यह plot हो गया, अब नीचे हम sample numbers को दिखा रहे हैं, तो sample numbers अभी यह plot ने किया, sample numbers आप यह देख लीजिए, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, अब हर एक values को आपको देखना है, check out कर रहा है कि वालू कहाँ पर workouts में है और laser करते चलना है आप, ठीक है, अब हम मैं questions को देखूंगा, यहां पर हमारे पास values है, पहले पर हमको क्या देखना है, sample 1 पर क्या देखना है? 6 value देखनी है, sample 1 यहां पर है, 6 देखे कहा है, यह आप पर है, 1 पर 6 यहां पर हो जाए, इसके बाद क्या देखना है? 2 पर 9 देखना है 9 यही है, आपकी lines हो है, यह 9.6 है इसी के थोड़ा सा नीचे रहेगा यह ध्यान देखेगा यह होगा? यह 9.6 है यह 9 देखना है, 3 पर 12 देखना है, 3 पर 12 हो हो जाएगा यहाँ पर यह ऐसे lines इसको आपको join भी करते चलना है इसके बाद क्या देखना है? 4 पर, 4 पर हमको 5 देखना है 4 पर देखना है 4 और 5 के बीच में हमारे पास value मिलेगी 5 पर 12 देखना है 5 पर 12 यहाँ पर values मिलेगी इसको join कर दीजे 6 पर 8 देखना है 6 पर 8 हमारे पास यहाँ है 7 पर भी 8 है फिर क्या 8 पर 16 देखना है 8 पर 16 पर 16 देखना है 16 पर 16 देख लिजे पर 16 यह रहा आपका 16 16 16 9 पर 13 देखना है 12 और 14 के बीच में आपका और फिर 10 पर 7 देखना है 6 और 7 के मिडिव अब देखे संपल यह वर्काउट हो गया इसका प्लॉटिंग अब यहाँ पर क्या दिख रहा है सभी पोइंट्स क्या है सभी पोइंट कावऄ हैं बेटा आपके कंट्रोल लिमेट्स का है Since all points lie inside control limits then process under यह आपका लिखना है given your comments लिखा हुआ है तो comments में यह हाँ लिखेंगे ठीक है, यहां भी लिखेंगे, since, all points, I, control, limit, then, process, control, यह आपका यहां पे, यह questions complete हो, इसी तरह से, और भी questions हम लोग करेंगे, mean chart और rain chart पे, जैसे कि आपका एक point out clear हो, और basic fund, टैपलपोर्स, एक क्यास, थैंक्यू, वीडियो की PDF आपको, description box में, link मिलेगा, तलिजेग, थैंक्यू,